अब आप ये दो साधन अपनाएं। पहला लक्ष्य तो आराध्य देव, इस दूसरे में दो साधन, जहां जहां मन जाए वहां से हटाकर अपने लक्ष्य में लगाना, या जहां जहां मन जाए वहीं वहीं आराध्य देव की भावना कर लेना, बस बात बन जाएगी। आराध्य देव की भावना, मेरे प्रभु हैं, ये भी मेरे प्रभु हैं, ये जो वस्तु सामने दिखाई दी ये पहले नहीं थी, प्रभु ही थे, ये बाद में भी नहीं रहेगी, प्रभु ही रहेंगे। बीच में इस वस्तु के रूप में प्रभु ही हैं। मेरी दृष्टि काम नहीं कर रही, ठीक नहीं देख पा रही, पर हैं प्रभु ही, ऐसा शास्त्र कहते हैं, ऐसा सदगुरुदेव कहते हैं, ऐसा आचार्य कहते हैं। साधक प्रातः काल जब उठे तो गुरुदेव को प्रणाम करके निश्चय करे कि आज हम पूरा का पूरा समय आराध्य देव में लगाने की चेष्टा करेंगे। जो पूर्व में हमसे त्रुटियां हुई हैं उनको आज नहीं करेंगे, अब नहीं करेंगे ऐसी बात नहीं। हमें वर्तमान को संभालना है, तभी आपके अंदर सामर्थ्य आएगी। आज से कभी नहीं करेंगे तो आप हो सकता है न चल पावे, क्योंकि आप में इतनी संकल्प पवित्र बुद्धि नहीं है, इतना जोर का संकल्प नहीं है कि आपने कह दिया कि आज के बाद नहीं करेंगे तो ये भीष्म प्रतिज्ञा हो गई। आप में नहीं है ऐसी सामर्थ्य। यद्यपि आप सामर्थ्यवान हैं पर अपनी सामर्थ्य को भूल चुके हैं। तो क्या करें, हम मन के ऊपर बोझा ना डालें कि आज के बाद कभी नहीं करेंगे। हम आज का नियम लेते हैं कि आज प्रातःकालीन गुरुदेव को प्रणाम करके हम ये नियम लेते हैं कि आज शयन तक हमसे कोई भी जो पीछे त्रुटियां हुई वो नहीं होने देंगे। पूरा का पूरा समय भगवत चिंतन करते हुए ही हम कार्य करेंगे। जो भी व्यवहार करेंगे वो अपने प्रभु के लिए करेंगे। ठीक। अगर रात्रि में शयन करते समय हम पुनः इसका चिंतन करें कि जो हमने प्रातःकालीन नियम लिया था उसमें कितनी त्रुटि हुई, ये करना ही चाहिए उपासक को। ओह, आज तो इतना समय चूक हो गई, तो चिंतन करते हुए शयन करें, प्रातःकालीन फिर नियम ले, जो कल त्रुटि हुई थी वो आज नहीं हो। एक दिन साधक देखेगा कि उसका मन असाधन रहित हो गया है, त्रुटि रहित हो गया है। पर आपको जांच करनी होगी, रोज का रोज आपको जांच करनी होगी, रोज का रोज आपको नियम लेना होगा, सुधार करना होगा। ये प्रारंभिक साधन की बात है।
तीसरी बात कह रहे हैं, मन को वश में करने के लिए नाम जप सर्व सामर्थ्यशाली साधन है। लक्ष्य श्यामा श्याम, जहां जहां मन जाए वहां वहां से हटाकर लक्ष्य में श्यामा श्याम में लगाना, या जहां जहां मन जाए वहां श्यामा श्याम को देखने की भावना करना। प्रातः काल से शयन काल तक की दिनचर्या को जांच करके उसमें त्रुटियों को निकालना। अब ये निश्चय कर लेना कि नाम हमारा जीवन है। ये बहुत बड़ी बात। जो चाहत है नित्य सुख अरु मन को विश्राम, हित ध्रुव हित सो भजत रहु पल पल श्यामा श्याम श्यामा श्याम। मन चंचलता रहित हो जाएगा, नित्य सुख का अनुभव प्रकट हो जाएगा। आपको आवश्यकता है प्रतिपल श्यामा श्याम श्यामा श्याम, राधा वल्लभ श्री हरिवंश, राधा वल्लभ श्री हरिवंश। नाम जप सर्वश्रेष्ठ महामहिम भगवत प्राप्ति का, मन को शांत करने का, समस्त कामनाओं की पूर्ति का अचूक उपाय है। अचूक। आपको विश्वास करना होगा, जो चाहिए आपको प्राप्त हो जाएगा। ये चार दिन की उकताहट वाला भाव मत रखिए कि हमको तो इतने दिन हो गए करते हुए अभी कोई लाभ नहीं। दवा चल रही है, अमोघ औषधि है। ये सबसे पहले आपकी दुरति का नाश करेगा, पाप का। फिर ये पाप की प्रवृत्ति का नाश करेगा, जहां से पाप पैदा होता है। दिव्य ज्ञान प्रकाशित करके रूप का दर्शन कराएगा, प्रेम की जो चाहिए। जिसने बात समझ ली हृदय से कि मन को वश में करने के लिए सबसे बड़ी अचूक साधना नाम है, गोस्वामी श्री तुलसीदास जी कह रहे हैं, अय जीव तू सदा नाम का अनन्य बन। देखो, जो हमें सदगुरुदेव ने अपना जीवन स्वरूप नाम दे दिया है, हम नहीं जान पाते। छोटी छोटी बातों के लिए हम अवहेलना करते हैं। उनको तो उच्छिष्ट मिलता है, हमको तो उच्छिष्ट नहीं मिलता। जिस थाल में गुरुदेव पाए तो मुख से निकाल के उसमें थोड़ी रखते हैं, तो ऐसे पा रहे हैं। और उनकी उस थाल के उच्छिष्ट का रखना चाहिए महत्व। इतना हम महत्व रखते हैं।
अगर हमें जरा सा प्राप्त हो जाता है तो मन नाच उठता है, आज सदगुरुदेव का उच्छिष्ट मिला है। लेकिन हमारी बुद्धि इस बात पे नहीं जाती कि जो गुरुदेव ने सदा अपना जीवन माना है नाम मंत्र, सदा उसको रसास्वादन किया है, वो अंदर से हमें दे रहे हैं, उसके प्रति आपकी महत्व बुद्धि नहीं हुई। विचार कीजिए, गुरुदेव का वो उच्छिष्ट जो जीवन है उनका, स्वाद लिया है उसका, उसी में है वो, और वो दे दिए, उस पे महत्व बुद्धि नहीं है। हमें क्या दिया गुरुदेव ने? उनको तो स्वेटर दिया है, उनको माला पहनाया है, उनसे हंस के बात करते हैं, हमको क्या? ओहो, ये बाहरी चेष्टाएं गुरुदेव की कृपा मानी जाती है क्या? ये तो विषयी संसारी पुरुषों को मिल जाती है। संत उदार दयालु हैं। ये जो आपको नाम मिला, ओहो, इसके अनन्य हो जाओ, गोस्वामी जी कह रहे हैं। और अनन्य का भाव बड़े भाव से, यही हमारा जीवन हो जाए। जो चाहत है नित्य सुख और मन को विश्राम, हित ध्रुव हित सो हित सो सानुराग रे, राधा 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 वल्लभ श्री हरि। अमृत है अमृत, आप पान तो करो इस अमृत का, चिरंजीवी हो जाओगे। राधा राधा। इस कलिकाल में वैराग्य, योग, यज्ञ, तपस्या, बड़े बड़े दान, ये हमें आनंद प्रदान नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसी मलिनता है कि दान दे के अहंकार आ जाएगा तो दान का काम खत्म। और यज्ञ के लिए पवित्र सामग्री नहीं रह गई, समिधा नहीं रह गई, सब अपवित्र हो रहा है। तपस्या, शरीर ऐसे कमजोर हो रहे हैं कि तप के लायक नहीं कि सीधे प्रकृति का वार झेल सके। और योग, योग तो बहुत ही कठिन है। आठ घंटे दस घंटे सिद्धासन में बैठे हुए और पद्मासन लगाए हुए आराध्य देव के चिंतन में डूब, बड़ा कठिन है। यहां तीस मिनट एक स्थिति में तो बैठा नहीं जाता है, हिलाना डुलना, आठ घंटे दस घंटे बिना हिले डुले, कितना कठिन योग है। प्राणों को वश में करके, शरीर को वश में करके, इंद्रियों को वश में करके, चित्त की वृत्ति का निरोध करके परमात्म चिंतन कितना कठिन। और वैराग्य, अब कैसा वैराग्य है? हंसी लायक वैराग्य है, उपहास करने लायक।
हर वस्तु, हर व्यक्ति जैसे संसार के सुखों में मगन है, वैसे ही हमारा मन भी। तो बाहर से कपड़ा बदलने से हम वैरागी थोड़ी हो गए। राग का त्याग ही वैराग है। वैराग बिना राग का, बिना आसक्ति का, विरक्त, कहीं आसक्त नहीं, ऐसी स्थिति नहीं है। सब जगह से आसक्ति हटा ली तो शरीर में आसक्ति है, अपनी इंद्रियों का दुलार, कहां वैराग? वैराग्य प्रभु के सिवा कुछ और स्मृति में नाना, यही सच्चा वैराग्य है। कोई भोग, कोई व्यक्ति, कोई स्थान, कोई मान बड़ाई, कुछ नहीं, एकमात्र आराध्य देव। ये हो गया राग रहित स्थिति। तो बड़ा कठिन है। ये सब तुम्हें प्राप्त हो जाएगा। ये अलग अलग करके निर्वाह करना कलिकाल बड़ा कठिन है, लेकिन इनका जो फल है वो सब तुम्हें प्राप्त हो जाएगा एकमात्र केवल नाम का आश्रय लेने से, नाम का स्मरण करने से। शास्त्रों में दो बातें बताई गई, एक विधि और एक निषेध। ये करना है और ये नहीं करना है। कितना पढ़ोगे शास्त्र? गोस्वामी जी कह रहे हैं हम तुम्हें दो शब्दों में बता देते हैं, मेरी अनुभूति और सम्मति। प्रभु का स्मरण करना सब विधियों का परम विधि है। नाम जप रहे हो, पूरा विधि से चल रहे हो आप, और प्रभु का नाम भूल गए, सबसे बड़ी निषिद्ध बात हो गई। दो बातों में बांध दिया, विधि श्यामा श्याम का स्मरण, अब और की कोई विधि हमें जानने की जरूरत नहीं। निषेध, श्यामा श्याम को भूल गए, इससे बड़ा कोई निषेध नहीं। श्यामा श्याम को भूल जाना सबसे बड़ा निषेध काम हो गया हम हमारे द्वारा। गुरु के वचनों की अवहेलना, शास्त्र की अवहेलना हमसे हो गई, क्योंकि हम प्रभु को भूल गए। जिस क्षण सबसे बड़ा निषिद्ध कार्य हो गया। गोस्वामी जी कह रहे हैं कि जो नाम है ये महामणि है, और ये जो संसार है ये सांप है। अगर ये कुछ भी तुम्हें सुख दिखाई दे रहा है इसमें, तो उसी आनंद समुद्र के एक अंश का है, और उस सुख का परम सुख नाम, उसको ले लो, संसार से अलग कर लो। जैसे सांप से मणि अलग कर लो तो फण पटक कर मर जाएगा, ऐसे ही तुम नाम शुरू करो, ये संसार मर जाएगा।
तुम्हारे चित्त में जो संसार बसा हुआ है ये मर जाएगा। तुम्हारा मन जो विषयों में फंसा हुआ है ये मर जाएगा। मन मारिया तन बस में कीन्हा, हुआ भरम सब दूर। बाहर से कछ दिखत नाही, अंदर चमके नूर। आपो त्याग जगत में बैठे, नहीं किसी से काम। उनमें तो कछु अंतर नहीं, संत कहो चाहे राम। वो हो गया भगवत स्वरूप हो गया। जैसे मणि ले लेने पर सांप जिंदा नहीं रह सकता, ऐसे नाम रूपी मणि संसार में अपने पास तुम ले लो तो संसार जिंदा नहीं रहेगा, अर्थात संसार संसार नहीं रह जाएगा, ये भगवत स्वरूप हो जाएगा। ये जो हमें जन्म जन्मांतर से भटकाना, आकर्षित करके विषयों में गिराना, ये इसकी अब सामर्थ्य नहीं रह जाएगी, क्योंकि नाम रूपी मणि हमारे पास है। ये जो नाम, ये कल्प तरु है, जो चाहोगे प्राप्त हो जाएगा। अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष, चारों फल प्रदान करने में समर्थ है नाम। वेद, पुराण, बड़े बड़े विद्वान और भगवान शंकर जी भी साक्षी हैं इस बात के कि नाम सर्वसमर्थ है, जो चाहोगे प्राप्त हो जाएगा। और अगर ये चाह नहीं रही अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष की, तो प्रेम पदार्थ भर देगा आपके हृदय में नाम। भगवत प्रेम जो अत्यंत दुर्लभ है, ये प्राप्त हो जाएगा। और साधन करते हो, नाम जप नहीं करते हो, नाम उच्चारण नहीं करते हो, तो गोस्वामी जी कह रहे हैं कि मेरी बात मान लेना, तुम इस कर्म प्रपंच से, माया के आकर्षण से बच नहीं सकते। गोस्वामी जी का अनुभव है। राम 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 जीह, जो लो तू न जपी है, तौलो तू कहूँ जाए, तिहूँ ताप तपी है। सुरशरी तीर बिनु नीर दुख पाई है। सुर तरु तरे तो ही दारिद सताई है। जागत बागत सपने न सुख सोई है। जन्म जन्म जुग जुग जग रोई है। छूटी के जतन विशेष बांध जाएगो, हुए है विष भोजन जो सुधा सा निखाएगो। तुलसी तिलोक तिहु काल तोष दीन को, राम नाम ही की गति जैसे जल मीन को। राम नाम ही की गति जैसे जल मीन को। गोस्वामी जी कह रहे हैं, जब तक तू जीभ से नाम जप नहीं करेगा तो मेरी बात मान लेना, तब तक तू कहीं भी किसी भी तीर्थ में कहीं भी भाग कर जा, ये दैहिक दैविक भौतिक ताप तुझे बख्शेंगे नहीं, जलाएंगे, जलना पड़ेगा तुझे। देखो परम धाम में रह रहे हो, प्रिया प्रीतम कहा निज महल, हालत क्या है देख लो हृदय की। तो बात क्या हुई, रसिक शिरोमणियों की आज्ञा का हम पालन नहीं कर रहे। Vrindavan बस गई तो नो बड़ो सयान, जुगल चरण के भजन बिन निमिष न दीजय जान। पलक झपकने के समय को भी नाम से विमुख नहीं जाने देंगे। अब आप देखो गोस्वामी जी कह रहे, भाग कितना भाग, जा भाग के जहां तुझे जाना है, कहीं तुझे शांति नहीं मिलेगी। यदि तू नाम जप नहीं कर रहा तो भाग, किसी के भी पास जा। पूज्य श्री राधा बाबा के पास जब कोई जाता और प्रश्न करता भागवती, तो बाबा पूछते कितना नाम जपते हो, जाओ कम से कम एक लाख रोज नाम जप करो, फिर एक महीने के बाद आना, प्रश्न करोगे तो हम उत्तर देंगे तो शायद समझ पाओ, नहीं ऐसे तुम्हारी बुद्धि उत्तर नहीं समझ पाएगी। नाम कहीं भी तू भाग के जा, तीनों ताप तुझे बख्शेंगे नहीं, जलाएंगे यदि नाम जप नहीं कर रहा। और सुन ले, गंगा के समीप जाने पर भी तू बिना पानी के तरस कर मरेगा, तुझे पीने को नहीं मिलेगा। आनंद सिंधु मध्य तो वासा। हम्म?
पानी में मीन पियासी मोहि सुन सुनी आवे हाशी। आनंद समुद्र की यहां रहने पर भी हम आनंद से वंचित हैं। क्यों? क्योंकि नाम जप नहीं है। गोस्वामी जी का यही भाव, सुरसरि तीर बीर नीर दुख पाई है। अगर तो सोचेगा कि गंगा जी अंतिम समय हमें मिल जाएंगे, हमारा कल्याण हो जाएगा, तो वहां तक पहुंच नहीं पाओगे। बिना गंगा जल के तुम्हारे प्राण छूट जाएंगे, क्योंकि तुमने नाम जप नहीं किया। पक्की बात है। एक पूज्य श्री भाई जी ने घटना बताई कि एक ऐसे थे कि जो भी सामने जाए उसका नाम बता देना, उसके मन की बात बता देना, तुम इस काम के लिए आए हो वो सब बता देना। बड़ा उनका यश हुआ कि बड़े सिद्ध पुरुष हैं। तो भाई जी गए, वहां पहुंचते ही भाई जी ने उनको देखा तो बोले ये तो भक्ति विहीन है, भक्ति तो है नहीं इनके अंदर, पर ये बातें कहाँ से जान जाते हैं। वो पूरी भीड़ के साथ जब व्यवहार सब हो चुका, एकांत हुए, तो भाई जी शादी पोशाक में रहते, धोती कुर्ता चश्मा। तो पहली दृष्टि में तो सबको यही लगता था साधारण एक गृहस्थ आदमी, थोड़ा पवित्र धोती कुर्ता। भाई जी ने कहा एक मिनट आपसे बात करना चाहते हैं, करिए। बोले नहीं, एकांत में, वो आपके हित के लिए है, अगर हम सबके बीच में करेंगे तो आपका अहित हो जाएगा। तो दृष्टि में जब दृष्टि मिली तो उनका हृदय कांप गया, क्योंकि भागवतिक दृष्टि में एक पावर होता है। एकांत हुए तो उन्होंने कहा आपको कोई भागवतिक सिद्धि तो है नहीं, फिर आप दूसरे के मन की बात कैसे जान जाते हैं, आप स्पष्ट मुझे बताइए। तो हाथ जोड़ा और कहा हमारी बात किसी से कहना नहीं, हमने एक यक्षिणी सिद्ध की है। और कान में उन्होंने ऐसे गमछा से ढके दिखाया तो इतना मल शौच यहां कान में लगाए थे। उस अपवित्र स्थान में यक्षिणी बैठती थी, वो कान में बता देती इसका ये नाम है, इस काम के लिए आया, ये ये भावना है। बोले मुझे यक्षिणी सिद्ध है इस। तो उन्होंने कहा इससे क्या होगा, चार लोग तुम्हें प्रणाम करेंगे, धनराशि देंगे, वस्तुएं देंगे, क्या होगा, तुम्हारी दुर्गति तुम्हें इंतजार कर रही, बख्शेगी नहीं, मान लो मेरी बात। पर वो भक्ति ऐसे थोड़ी हो जाती है। भगवान की जब विशेष कृपा होती तब ये सब प्रपंच से हटकर प्रभु का भजन होता है। तो भाई जी ने बताया उन्होंने एक दिन यक्षिणी से पूछा कि हमारी मृत्यु कब और कहां कैसे होने वाली है? तो उसने बताया अमुक दिन में इतने बजे मृत्यु होने वाली। तो उनको भाई जी की बात ध्यान आई कि दुर्गति इंतजार कर रही। तो पास में नर्मदा जी थी, तो उन्होंने सोचा जाकर नर्मदा में खड़े होकर के और भगवान नाम उच्चारण करेंगे और उसी समय मृत्यु आ जाएगी, मेरा काम हो जाएगा। उठा के पटक दिया यक्षिणी ने, कहा जिंदगी भर हमें अपनी गुलामी में रखा, अब तुम्हें हम जाने देंगे? हमारा चिंतन करके मरो और हमारे आदेश में रहो, तुम भी यही बनो। ये गोस्वामी जी जो कह रहे इस बात को समझो। सुरसर तीर बिन नीर दुख पाई है, सुरतर उतरे तो ही दारिद सताई है। कल्प वृक्ष भी मिल जाए तो तुम दरिद्री ही बने रहोगे, क्योंकि नाम रूपी धन नहीं। ये संसार के भोग, संसार की वस्तुएं, संसार का वैभव ऐसा है कि जितना बढ़ता जाता है उतनी भूख बढ़ती जाती है, उतने गुना। सौ रुपये से पहले काम चल जाता था तो दो सौ की आकांक्षा हुई, जब दो लाख रुपए हो गए तो चार लाख की आकांक्षा हुई, जब चार लाख रुपए हो गए तो आठ लाख की आकांक्षा हुई, जब करोड़ों में खेलने लगा तो अरबपति बनने की इच्छा हुई, जब अरबों आ गए तो भारत का सबसे बड़ा धनी बनने की इच्छा हुई, भारत का धनी बन गया तो विश्व में सबसे ज्यादा धनाढ्य मैं हूं। अगर वो भी हो जाए तो देवराज के पद की भावना जागृत हो। ये सुरसा है, सुरसा, ये दुगना अपना मुख बढ़ाती चली जाएगी। कितना आप कामनाओं की पूर्ति।